Hello Doston, आज के इस video में आप सीखने वाले हैं आप अपने photo, Video, Audio को यानी किसी भी फाइल को आप google drive में कैसे save करेंगे। दोस्तों, अगर आप अपने google drive में अपने photo को, वीडियोस को यानी किसी भी फाइल को google drive में save करना चाहते हैं तो बिल्कुल सही video देख रहे हैं। इस video में दोस्तों आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कैसे आप अपने google drive use करेंगे, कैसे google drive में अपने photo को, Video को, किसी भी फाइल को कैसे save करेंगे। तो यहाँ पर google drive में किसी भी फाइल को save करने के लिए सिंपली आपको ड्राइव एप्लीकेशन, ये एप्लीकेशन हर एक मोबाइल में पहले से इंस्टॉल होता है। बस क्या करेंगे, आपको सिंपली google drive application को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर photo यानी अपलोड करने से पहले आपको क्या करना, आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड देखने मिलेगा थ्री लाइन, इस थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में देखेंगे सेटिंग का ऑप्शन है, इस सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्या करेंगे, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे transfer file only over WiFi, तो इसको क्या करेंगे, ऑफ कर देंगे। इसको ऑफ करने से क्या होता है कि आपका यहाँ पर जो भी photo अपलोड करेंगे यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। अगर ये ऑन रहता है तो यहाँ पे आप वाईफाई से तब जाके अपना photo को अपलोड कर सकेंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसको ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद यहाँ पे बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको राइट साइड आप ऊपर देखेंगे, यहाँ पर आप क्या करेंगे, इस प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको चूज़ कर लेना है कौन सा जीमेल आईडी में आप google drive में save करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा, जो भी ईमेल आईडी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पर मेरा पहले से यहाँ पे जीमेल आईडी यहाँ पर लॉगिन है, यहाँ पर आपको देखने मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अपने photo या Video को अपलोड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर देखेंगे प्लस का आइकन है, बस क्या करेंगे इस प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करेंगे, फोल्डर बना लेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे फोल्डर का ऑप्शन है, फोल्डर पर क्लिक करेंगे। फोल्डर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप अलग अलग फोल्डर बना सकते हैं। जैसे मैं इमेज का अलग बनाएंगे, photo का अलग बनाएंगे, वीडियोज़ का अलग बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने अनुसार यहाँ पर क्या करेंगे, photo लिख देंगे। यहाँ पे क्रिएट पे क्या करेंगे, नीचे में क्रिएट पे क्लिक करेंगे। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पर मेरा एक फोल्डर बन चुका है। फोल्डर बनने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, आपको यहाँ पर नीचे में देखेंगे प्लस का आइकन, प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा अपलोड का ऑप्शन, अपलोड पे क्लिक करेंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो भी photo, जो भी वीडियोस को अपलोड करना चाहते हैं यहाँ पर आप क्या करेंगे, ऊपर साइड यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप इमेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका इमेज का फोल्डर आ जाएगा। जो भी, जो भी इमेज को आप अपने, जो भी photo को अपने google drive में save करना चाहते हैं तो यहाँ पे अपने अनुसार चूज़ कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना एक photo ले लेता हूँ। तो इस photo को मैं ले लेता हूँ। यहाँ पे लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं अपलोड हो रहा है, लेकिन इस फोल्डर मुझे अपलोड करना है। इस फोल्डर में अपलोड करने के लिए दोस्तों क्या करना है, आपको यही फोल्डर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अपलोड पे क्लिक करेंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा क्या होगा, जो भी photo का फोल्डर होगा उस फोल्डर में यहाँ पर मेरा अपलोड होना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर अपलोडिंग हो रहा है। तो यहाँ पर मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर भी अपलोड हो रहा है, यहाँ पर भी अपलोड हो रहा है। तो यहाँ पर आप फोल्डर में भी अपलोड कर सकते हैं और बाहर में भी अपलोड कर सकते हैं। देख सक-, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मेरा एक photo यहाँ पर google drive में अपलोड हो चुका है। और यहाँ पर मैं इस फोल्डर को भी यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ तो यहाँ पर मेरा अपलोड हो रहा है। यहाँ पर आपको सेकंड वेट करना है आपको, उसके बाद जो भी photo होगा, जो भी वीडियोस होगा यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर भी मुझे मेरा जो photo यहाँ पर अपलोड हो चुका है। और दोस्तों यहीं से आप प्लस आइकन पर क्लिक करके यहीं से आप स्कैन करके यानी आप photo लेके भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। देखिए स्कैन का ऑप्शन है, उसके बाद यहाँ गूगल डॉक है, यहाँ पर अपलोड में क्लिक करेंगे, यहाँ पे अपना वीडियोस वगैरह photo वगैरह जो भी अपलोड करना उस पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पे क्लिक करके आप यहाँ पे Audio कर सकते हैं, यहाँ पे photo कर सकते हैं, आपको जो जो करना है यहाँ पे सारा कुछ को क्या करेंगे यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे अपलोड करने से ये फ़ायदा होता है कि बाय the way by chance आपका क्या होता है, मोबाइल ख़राब हो जाता है या मोबाइल चोरी हो जाता है, गुम हो जाता है, तो यहाँ पर क्या करेंगे जो भी photo आप अपलोड कर देंगे google drive में वो लाइफ टाइम के लिए आपका सेव हो जाएगा। जब तक आप डिलीट नहीं करेंगे तब तक वो डिलीट नहीं होगा। और दोस्तों यहाँ पर जैसे आप अपलोड कर दिए, आप क्या करेंगे, आप इस photo को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको इस photo को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ओपन हो चुका है। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे ऊपर साइड थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन देखेंगे, नीचे देखेंगे डाउनलोड का ऑप्शन है, इस डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये जो photo होगा आपके मोबाइल में फिर से डाउनलोड हो जाएगा। यानी आपका जैसे बाय the way आपका मोबाइल चोरी होता है, गुम हो जाता है, तो क्या करेंगे, जो भी जीमेल आईडी आपको google drive में दिया रहेगा उसी google drive में आप दोबारा लॉगिन करके जो जीमेल आईडी होगा लॉगिन करके आपको डाल देना है। डालने के बाद आपको जो भी photo वगैरह आपको वापस लाना है उस photo पे क्लिक करके इस तरह से आपको क्या करना, डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से आप अपने google drive में किसी भी इमेज, किसी भी photos, किसी भी वीडियोज़, ऑडियोज़ को आसानी से सेव कर सकते हैं लाइफ टाइम के लिए।